फ्रेंड्स तो शुरू करते हैं आज की हमारी नई YouTube video. If you like my videos please like and subscribe my channel.
Hello friends तो शुरू करते हैं हमारा terrace garden का दूसरा पार्ट वीडियो का। तो इस जगह ये मैंने नागचंपक का एक प्लांट लगा रखा है जो काफ़ी बड़ा हो चुका है और ये समर में काफ़ी फ्लावरिंग दे चुका है। इसमें बंचेस में वाइट कलर के फ्लावर उगते हैं। ये मेरे नाइन ओ क्लॉक के प्लांट्स हैं, ये मैंने यहाँ धूप में रख रखे हैं। ये इनका डोरमेंसी का पीरियड है, ये भी फ्लावरिंग पे नहीं है, ये समर में फ्लावरिंग करेंगे। इसके बाद ये मेरा कैक्टस का प्लांट है। इसे बहुत कम पानी की ज़रूरत होती है और ये कटिंग के थ्रू इजीली उग जाता है। इसमें छोटे छोटे कलर के, रेड कलर के फ्लावर उगते हैं, जो कि बहुत सुंदर लुक देते हैं। ये मेरा केल का प्लांट है जो बहुत सारा हो गया है इसमें। ये मेरा मटकी में अगेन नाइन ओ क्लॉक है। ये मेरे हाइब्रिड हिबिस्कस के हैं प्लांट्स हैं इसमें। येलो कलर और पिंक कलर के फ्लावर्स आते हैं। येलो अभी नहीं आ रहे हैं, पिंक कलर के फ्लावर्स अभी काफ़ी आ रहे हैं। इसमें बडिंग भी काफ़ी हो रही है और ये मेरे फ्लावर्स हैं। इसके बाद ये मेरे पर्पल हार्ट के फ्लावर है जो मेरा एक बड़ा सा टब फ्री था तो इसमें मैंने लगा दिए हैं। ये मीठे नीम का प्लांट है मेरा। ये रेन लिली अलग अलग कलर्स के हैं जो मैंने अभी इसी में इनके बल्ब लगा दिए हैं। रेनी सीज़न में ये फ्लावरिंग करेंगे तो अभी मैं रेनी सीज़न में ही इन्हें सेपरेट करूँगी। ये मेरा मोगरे का प्लांट है जो ख़राब हो चुका था, वापस ग्रो करने लगा है। ये सभी अभी समर के प्लांट हैं तो अभी ये फ्लावरिंग पे नहीं है। समर में इन्होंने खूब फ्लावरिंग दी है। इसमें बहुत अच्छे मोगरे के फ्लावर्स उगते हैं। ये मेरा केल का प्लांट है जिसमें रेड कलर का बड़ा सा फूल उगता है। ये मेरे बड़े से बड़े बड़े गमले हैं जिसमें मैंने इसमें बोगनविलिया उगा रखा है और बड़े प्लांटर में स्पेस काफ़ी थी तो इनमें मैंने छोटी छोटी मटकियों में भी प्लांट लगा दिए हैं। ये मधुकामिनी की बेल है, ये बड़ी सी, अभी भी इसका सीज़न गया है, इसमें बंचेस से में फूल उगते हैं तो अभी ये इसका सीज़न नहीं है तो अभी ये डोरमेंसी के पीरियड में है। बाकी जब समर में इसमें का लुक बहुत अच्छा होता है, इसमें बंचेस में पिंक कलर के फ्लावर उगते हैं। ये मेरा मोगरे का प्लांट है, ये मेरा वो, ये इसमें छोटे छोटे फ्लावर उगेंगे अभी, ये अभी इसका मैंने सीडलिंग के थ्रू इन्हें लगाया था। ये मेरा बोगनविलिया का प्लांट है, इसमें छोटे छोटे से बोगनविलिया के प्लांटों को मैंने सबको कटिंग करके रखती हूँ क्योंकि ये छोटे गमलों में इतने बड़े नहीं हो पाते हैं। ये मेरे सारे नाइन ओ क्लॉक मैंने एक जगह सेपरेट करके रख दिए हैं। गर्मी में इन्हें अलग से डेकोरेट करूँगी क्योंकि अभी इनका फ्लावरिंग पीरियड पे ये नहीं है।
ये मेरा ग्वार फाटा है जिसे मैंने एक बड़े से टब में लगा रखा है, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा हो जाता है, इसीलिए मैंने इसे सेपरेट साइड में ही रख रखा है। इस वॉल पर मैंने बहुत सारे प्लांट्स, छोटे-छोटे प्लांट्स में प्लांट्स लगा, प्लांटर में प्लांट्स लगा रखे हैं, जिन्हें ज़्यादा बड़ी स्पेस की ज़रूरत नहीं होती है और ये हैंगिंग भी हो जाते हैं। ये सारे जितने भी लगा रखे हैं ये सभी कटिंग के थ्रू इजीली लग जाते हैं, इसलिए जैसे ही कोई प्लांट फ्री होता है मैं उसमें छोटे-छोटे कटिंगें लगा देती हूँ तो ये काफ़ी अच्छे हो जाते हैं और इन्हें धूप की ज़रूरत भी नहीं होती है। इसे थोड़ा सा पार्शियल शेड इलाका चाहिए होता है और इन्हें ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट भी नहीं रहती। विंटर में पानी कम ही देना चाहिए प्लांट्स को, नहीं तो वो ख़राब हो जाते हैं। इस एरिया में ज़्यादा धूप नहीं आती तो ये अच्छे से सर्वाइव कर जाते हैं। और ये छोटे-छोटे प्लांट में, छोटे-छोटे प्लांट्स, छोटे-छोटे प्लांटर्स में अपना लुक भी अच्छा देते हैं। ये इस साइड मैंने सारे के सारे इंडोर प्लांट्स रख रखे हैं। गुलदाउदी के इसीलिए रख रखे हैं क्योंकि मैंने इन्हें अभी उगाया है, अभी ये थोड़े से उगने लगे हैं, उसके बाद इन्हें धूप में रखूँगी। गुलदाउदी को भी इतनी ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती, पूरे दिन भर की थोड़ी बहुत धूप चलती है इनकी। तो ये अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं मेरे यहाँ। ये मेरी येलो बेल के फ्लावर हैं, इसमें येलो कलर के बड़े-बड़े फ्लावर्स उगते हैं। ये मेरा बेबी टीयर प्लांट काफ़ी घना हो चुका है और ये अच्छा सा एक बुशी लुक दे रहा है और इसे भी ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है। ये सारा शेडी एरिया में इधर रखे हैं जिन्हें छनकर धूप आती रहती है। ये मेरे गुलदाउदी के हैं प्लांट्स, ये डार्क पर्पल कलर का है। ये येलो और ऑरेंज मिक्स शेड का है जो कि काफ़ी सुंदर अपना लुक देता है। इसमें वाइट कलर की फ्लावरिंग होगी। गुलदाउदी के पौधे को भी ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं होती विंटर में, दो दिन में एक बार चलता है। इसे रेगुलर पानी देंगे तो ये इनकी सारी रूट्स गल जाती हैं और ये अच्छे से फ्लावरिंग नहीं करते हैं। ये जेड प्लांट है, काफ़ी बड़ा हो चुका है, जिसे मैंने एक छोटे से प्लांट में लगा रखा है प्लांटर में। ये जेड प्लांट है। जेड प्लांट भी कटिंग के थ्रू काफ़ी इजीली लग जाते हैं। ये एरिका पाम है जिसकी मैंने अब थोड़ी सी कटिंग कर दी है।
ये क्रोटन का प्लांट है, छोटा सा जिसे मैंने कटिंग से अभी लगाया है और ये ग्रो कर रहा है। ये गुलदाउदी का येलो छोटा छोटा फ्लावर वाला पॉट है प्लांट है। ये सारे इंडोर प्लांट्स हैं, जिन्हें ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है। ये मैंने वीडियो भी थोड़ी मॉर्निंग में ली है, इसलिए आपको धूप दिख रही होगी, बाकी दो एक घंटे बाद यहाँ धूप नहीं आती है तो ये काफ़ी अच्छे से रहते हैं। ये मेरा फर्न का प्लांट है जो काफ़ी बड़ा हो चुका है, इसे मैं अब सेपरेट दो तीन गमलों में लगा दूँगी। ये सब जितने भी प्लांट आपको दिख रहे हैं, ये आप कटिंग के थ्रू इजीली लगा सकते हैं, छोटी सी कटिंग लेके। ये इनका भी बेस्ट सीज़न होता है कटिंग के थ्रू लगने का। ये मेरा इस तरफ़ जो दिखाई दे रहा था वो स्पाइडर प्लांट है, इनके छोटे छोटे से बेबीज अब निकलना शुरू हो गए हैं, तो बेबीज़ को भी आप इजीली ग्रो कर सकते हैं। ये भी मेरे इंडोर प्लांट हैं, ये भी कटिंग के थ्रू ही लगते हैं और इन्हें ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती। मॉर्निंग की धूप अगर आए तो सफिशेंट है, सर्दी में वो भी, गर्मी में उसकी भी ज़रूरत नहीं होती है। ये एरिका पाम है, ये भी काफ़ी बड़े हो चुके हैं और नई नई ग्रोथ आ रही है। जो भी वेस्ट प्लांटर होता है उसमें मैं थोड़े से प्लांट्स ऐसे लगा देती हूँ और वो जो मुझे लगता है छोटे पॉट में सर्वाइव कर जाएँगे वो अच्छे लगते हैं। थोड़ा सा डेकोरेटिव करके इसे पीस लगाकर मैंने यहाँ एक प्लांट लगा दिया है और ये भी इंडोर प्लांट है। ये एरिका पाम भी यहाँ एक छोटे से पॉट में है जो काफ़ी अच्छे से है। इन्हें फुल सन की ज़रूरत नहीं होती है और ज़्यादा वाटरिंग की भी ज़रूरत विंटर में नहीं होती है। ये मेरे थोड़ा सा यहाँ पीछे का इस वाले एरिया का ये लुक है। ये चटर पत्ते का पौधा है जो भी काफ़ी अच्छा घना बड़ा हो गया है। अब जैसे जैसे टाइम मिलेगा इनमें इन पौधे की थोड़ी थोड़ी सी रिपोर्टिंग करना स्टार्ट करूँगी क्योंकि ये बहुत छोटे ही प्लांट में है और काफ़ी बड़े हो गए हैं, तो ये इसका ऐसा अच्छे से लुक दिखता है पूरा।